इस वीडियो में एक ऐसी सच के बारे में मैं आपके साथ डिसकस करने जा रहा हूँ जो की सारी दुनिया में एक शोशा टाइप का फैला रखा है सबने कि यार राइल इंफिल्ड को अगर आपने ले लिया हुआ है तो आप में बहुत जादा बाडी की जरूरत है डोले शोले होने चाहिए बहुत जादा बाडी तगडी होनी चाहिए हटी कटी तो गाइस क्या ये सच है ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कहा जाता है कि अगर आपके पास अच्छी खासी बाडी है तो अगर आपने राइल इंफिल्ड का स्टेंड लगाना है तो भाई आपको अच्छी खासी बाडी होनी चाहिए कि अगर आपने स्टेंड ही लगाना है डबल स्टेंड जो आपकी कैसे आपको double stand लगाना है यह वाकई में सच है कि इसकी कोई जरूरत नहीं आपके कोई बहुत जाला body की जरूरत है कि यहाँ बहुत जाला body की जरूरत है यहाँ आप अट्टर कटे हो जाओ तो तब जाके stand लगा ऐसा कुछ भी नहीं है यह 500cc है इससे I think Royal Enfield में 500cc तो काफी भ यह देखिए बाइक सीधी करने के बाद यह देख लीजिए यह double stand को नीचे रखा जब भी आपने stand लगाना है देखिए एक हाथ से पकड़ियों से यह 500cc है नीचे से पैर को अधर से लगा यह double stand को बराबर रख लीजिए यह simple सा trick है इसमें कोई भी आपको पावर ज्यादा पावर की ज़रूतनी है simple सा trick है यहां से लगा दिये नीचे से stand और इधर से आप simply एक टायर को stand आगे के steering को सीधा रखने के लिए ऐसे कीजिए याद रहें कि आप इसका gear निकाल लो double stand लगाने से पहले अगर नहीं निकाला है तो clutch को प्रेस कर लीजिए मैंने इसका निकाल लग चुका है तो देखिये दोस्तों इसमें कोई बड़ी बात नहीं है आपको ज्यादा बॉडी बनाने के जरूरत नहीं है इसमें कोई बारी आपको बड़ी बनाने के ज़रूरत नहीं है यह simple trick है और यह बिल्कुल जूट है कि आपको बड़ी बनाने है एक double stand लगाने के लिए ऐसा कुछ भी नहीं जो सिंपल ट्रिक है और ऐसे ही रॉय एंफिल्ड के रिलेटिड और अच्छी से अच्छी फीचर्स और ड्राबैक्स जो भी रॉय एंफिल्ड के रिलेटिड हैं आने वाली वीडियो में आपके लिए लाता रहूंगा प्लीज मेरे चैनल को सब्सक करें जाहें ठेंगें